आज मैं बना रही हूँ gulab jamun जो कि एकदम परफेक्ट बनेंगे। इसका कलर, इसका टेक्सचर देख के आपका मन ललच जाएगा। आप इसका अंदर का टेक्सचर देखिए, कितनी ज़्यादा जूसी है, कितनी ज़्यादा इवनली मतलब पकी है, इसने जूस पिया है। और इसे बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है, बहुत ही आसान है। अगर आपने पहले कभी नहीं ट्राई किया तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। एक ही बार में gulab jamun एकदम परफेक्ट बनेंगे। तो यहाँ पर सबसे ज़रूरी बात ये है कि आपको यहाँ पर सारी चीज़ें मेज़र करके लेनी है या फिर वज़न करके। तो सबसे पहला इंग्रेडिएंट वो मैं ले रही हूँ गेहूँ का आटा। जी हाँ, ये वही गेहूँ का आटा है जिससे कि हम रोटियाँ वगैरह बनाते हैं। आज मैं कोई मैदा वगैरह भी यूज़ नहीं कर रही हूँ gulab jamun बनाने के लिए। gulab jamun गेहूँ के आटे से भी बहुत ही अच्छी बनती है। तो मैं यहाँ पर मेजर करके और वज़न करके दोनों ही तरीका आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। दोनों ही तरीके से अगर आप कप से मेजर करेंगे तो आधा कप दबा दबा करके, और अगर आप इसका वेट करेंगे तो 80 ग्राम है यहाँ पर गेहूं का आटा। अब दूसरी इंग्रेडिएंट ले रही हूँ, वो है milk powder. Milk powder डालने से जो gulab jamun का जो कलर, टेक्सचर और टेस्ट तीनों ही एकदम मावे की जैसा आएगा और ये बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो मैंने जो दूध पाउ मतलब milk powder लिया है वो लिया आधा कप और थोड़ा सा, मतलब ये टोटल 80 ग्राम है। अगर आप वज़न में देखेंगे तो 80 ग्राम है और कप में लेंगे तो ये दबा दबा करके आधा कप होगा। बहुत ही मतलब कम इंग्रेडिएंट से बनने वाली ये रेसिपी मैं शेयर कर रही हूँ। अब मैं इसमें डाल रही हूँ baking soda, one by four teaspoon डाल रही हूँ। लेकिन ये जो खाने वाला चम्मच है उससे मैं भी मैं मेज़र करके दिखा रही हूँ। तो देखिए कितना दिख रहा है, वन बाय फोर टीस्पून के करीब है। सॉरी, अब मैं डाल रही हूँ इसमें घी। तो ये नॉर्मल देसी घी है जो कि दो चम्मच डाल रही हूँ मैं, खाने वाला चम्मच है उसी से। आप आराम से इसे ट्राई कीजिएगा, इसी तरीके से कोई भी कन्फ्यूज़न नहीं होगी। अब क्या करेंगे कि यहाँ पर सारी चीज़ों को मिक्स करते जाएंगे एकदम अच्छे से। यहाँ पर आपको आराम से मिक्स करना है, बिल्कुल भी जल्दबाजी ना करें। देखिए इसे जो मिक्स कर देंगे ना तो ये क्या होगा ना, gulab jamun का प्रीमिक्स रेडी हो जाएगा। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में भर के रख सकते हैं, बट फ्रेशली बनाइएगा तो बहुत ही अच्छे बनते हैं। अदरवाइज़ आप इसे स्टोर करके रख भी सकते हैं। तो यहाँ पर जो इसका प्रीमिक्स है मतलब <laughs> वो रेडी हो गया है। तो अभी मैं इसे साइड में रखती हूँ और मैं इधर चढ़ा रही हूँ एक बड़े सा पीतल का, क्या बोलते हैं इसे, बरगुन्ना बोलते हैं हम लोग। आप लोग कोई भी कढ़ाई, पैन कुछ भी ले सकते हैं चाशनी बनाने के लिए। तो चाशनी अब मैं बना रही हूँ टोटल दो कप चीनी की। तो इतना जो हमने मावा मतलब रेडी किया है उसमें आपको दो कप चीनी लग जाएगा। साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ पानी ढाई कप। थोड़ा ज़्यादा ही मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ, आप चाहें तो इक्वल इक्वल भी डाल सकते हैं।
अब इसमें मैं डालूँगी इलायची। तो फ्लेवर के लिए है, आपको पसंद हो तो डालें, लेकिन gulab jamun में इलायची का फ्लेवर अच्छा लगता है। तो मैं यहाँ सिर्फ इलायची को, दो इलायची को सिर्फ खोल के डाल रही हूँ, मैंने इसे बिल्कुल भी मतलब चूर नहीं किया है। साथ ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पर केसर, सात आठ केसर के धागे डाल रही हूँ। और ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास हो तो डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट मतलब अच्छा खुशबू आता है, और नहीं तो स्किप कर सकते हैं। अब क्या करना है, यहाँ पर चीनी को यहाँ पर अच्छे से मेल्ट करना है। gulab jamun का जो सिरप है ये बिल्कुल भी मतलब चिपचिपी नहीं होती है, बिल्कुल आपको ऑयली सा टेक्सचर लगेगा। देखिए यहाँ पर कैसे एक शाइनिंग सी आ रही है, ऑयली सा टेक्सचर। बस इतना ही पकाना है, मतलब चीनी घुलने के आप बाद तीन चार मिनट तक के लिए आप बॉईल कर लें, चाशनी रेडी हो जाएगी। तो अभी चाशनी उधर रेडी हो गई है, तो अभी हम रख देंगे उसे साइड में। अब मैं इसमें ले रही हूँ मतलब gulab jamun को आगे रेडी करने के लिए दूध। दूध जो है ये मैंने बॉयल किया हुआ ठंडा दूध लिया है, मतलब ठंडा के रूम टेम्परेचर वाला दूध है। आधा कप मैंने यहाँ पर दूध लिया है। अब क्या करेंगे, इसे थोड़ा थोड़ा मिक्सचर में डालते जाएंगे और इसका सॉफ्ट सा आटा गूँथ करके तैयार करना है। वैसे यहाँ पर आधा कप दूध नहीं <coughs> सॉरी आधा कप दूध नहीं लगेगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा करके आप डालिएगा, बिल्कुल भी एक साथ मत डालिएगा, नहीं तो जो मिक्सचर है वो बहुत ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो वन बाय फोर कप से थोड़ा ज़्यादा दूध लगेगा, मतलब तकरीबन वन बाय थर्ड कप के करीब आपको यहाँ पर दूध लग जाएगा। देखिए बिल्कुल सॉफ्ट आटा आपको गूँथ के तैयार करना है, बिल्कुल भी आप हार्ड ना गूँथें, नहीं तो जो gulab jamun है तेल में फट जाएंगे और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देंगे तो एकदम चपटे चपटे बनेंगे। तो एकदम आपको मीडियम आटा गूँथ के तैयार करना है। देखिए मैंने यहाँ पर आधा कप दूध लिया था तो इतना यहाँ पर दूध बच गया है, मतलब वन बाय फोर कप से बहुत कम बचा है, मतलब तकरीबन वन बाय थर्ड कप के करीब आपको यहाँ पर दूध लग जाएगा। अब मैं इधर ऑयल गरम कर रही हूँ। जब भी gulab jamun तलने के लिए आप ऑयल लें तो किसी चौड़े बर्तन में लें, जिससे कि gulab jamun एकदम उसमें डूब जाएं। तो मैंने यहाँ पर पैन लिया है, आटे को ढक करके तीन चार मिनट के लिए मैंने यहाँ पर रखा था रेस्ट के लिए। अब मुझे क्या हुआ ना कि आटा यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा हार्ड लग रहा था, तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब वापस से दूध दिया है और इसे वापस से एक बार गूँथ करके थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे। आपको यहाँ पर आटे को जैसे ही आप आटे को राउंड राउंड करेंगे उसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं आने चाहिए, उसी से आप समझ जाएंगे कि आटा हमारा परफेक्ट है या नहीं।
वैसे मैंने दूध का एक अंदाज़ा दे दिया तो आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी। अब मैंने इसकी छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ ली है, पंद्रह से सोलह, इतना मिक्सचर से आपका पंद्रह से सोलह अठारह छोटे साइज़ के बनाएंगे तो gulab jamun बन जाएंगे। मैं यहाँ पर ओवल शेप में gulab jamun बना रही हूँ, लंबे लंबे। पहले मुझे ये ओवल शेप वाले बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते थे, मम्मी बनाती तो मैं सारा राउंड वाला चून करके खाती थी, बट अब मुझे ओवल शेप बहुत पसंद आते हैं। आप जैसे मर्ज़ी राउंड ओवल जैसे मर्ज़ी आप बना सकते हैं। बिल्कुल भी यहाँ पर क्रैक नहीं होने चाहिए। आप दोनों हथेली के बीच में थोड़ा सा मतलब जो लोई है उसे दबाते हुए चिकना कर ले, उसके बाद आप इसे राउंड या फिर लंबा शेप दें। अब यहाँ पर ऑयल का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, तो मैंने यहाँ पर थोड़ी सी लोई डाली है और देखिए यहाँ पर जो gulab jamun है कैसे एकदम ऊपर आ गए हैं अभी, तो अभी नहीं डालना, थोड़ी देर के लिए आपको वेट करना है फिर डालें। तो यहाँ पर मैं एक एक करके सारे gulab jamun डाल दे रही हूँ। बहुत ज़्यादा तेल गर्म होगा तो gulab jamun ऊपर से जल जाएंगे और अंदर से एकदम इसमें गांठ आ जाएगी। बहुत कम गर्म रखें, मतलब हल्की हल्की इसमें बुनबुनी सी आनी चाहिए। और स्टार्टिंग में आप gulab jamun को बहुत बड़े करछी वगैरह से ना चलाएं, छोटे चम्मच से चलाएं ताकि इसमें कोई भी, बहुत सॉफ्ट होते हैं वैसे, तो इसमें कोई भी मतलब क्रैक वगैरह नहीं आएंगे। धीरे धीरे करके हिलाते डुलाते जितना भी आपको कलर पसंद है उस तरह का कलर आप ले आएँ gulab jamun में। आपको डार्क पसंद है तो आप डार्क फ्राई करें, रेड पसंद है तो रेड फ्राई करें। मैंने यहाँ पर रेड करके निकाल लिया है। और अगर gulab jamun एक साइड से सिक गए हैं, दूसरे साइड से थोड़ा सा लाइट दिख रहा है, तो आप इस तरह झारे के ऊपर रख करके उसे फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर gulab jamun फ्राई हो गए हैं और इसे आप गरम-गरम चाशनी में डालें। अगर चाशनी ठंडी हो गई हो ना तो आप इसे दोबारा से थोड़ा गर्म कर लें, फ्लेम को ऑफ कर दें, फिर इसमें gulab jamun डाल दें। gulab jamun डालते के साथ ही आप उसे ढक दें ताकि उसमें अंदर से एकदम अच्छे से रस पिए। दूसरी बार आप जब भी gulab jamun फ्राई करें तो उसे फ्लेम को मतलब गैस के फ्लेम को बंद कर दें, थोड़ा ठंडा होने दें, फिर उसे फ्राई करें। तो दूसरे बैच में मैंने यहाँ पर सारा ही gulab jamun डाल दिया है और अच्छा सा कलर आ जाने के बाद हम इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर सारे gulab jamun डाल दिए हैं चाशनी में। अब हम क्या करेंगे, इसे छः घंटे के लिए मिनिमम रेस्ट होने के लिए रख देंगे, मतलब जूस पीने के लिए। और अगर आप इसे ओवरनाइट मतलब रख देंगे तो और भी अच्छा होगा। देखिए यहाँ पर अभी तीन ही घंटे हुए थे और इसने सारा जूस पी लिया है। और अभी वो मांग रहा था तो मैंने सोचा मैं आप लोगों को दिखा दूँ, उसके बाद मैं उसे दूँ। देखिए कितनी ज़्यादा जूसी लग रही है यहाँ पर और इसमें कलर बहुत ही परफेक्ट आया है। और ये एकदम रस पी करके अपने साइज़ से एकदम डबल हो गई है यहाँ पर gulab jamun. मैं यहाँ पर कट करके दिखाती हूँ।
देखिए कितनी ज़्यादा परफेक्ट है, कितनी ज़्यादा जूसी है। और आप एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको यकीन नहीं होगा ये gulab jamun इतनी ज़्यादा अच्छी बनेगी। जिन जिन बातों का मैंने मतलब बताया है उन बातों का ध्यान रखें, gulab jamun एकदम परफेक्ट बनेगी। ट्राई कीजिएगा। वैसे बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट के साथ मैंने शेयर किया है जो कि आपके घर में ही मिल जाएगी। तो ट्राई करके मुझे बताइएगा, जो भी परेशानी हो मुझे कमेंट कीजिएगा। मिलते हो नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा।